आपका स्वाधत है कि आपको बताऊंगी कि मैंने अपने किचेन गार्डन में इपने बलीचे में कुछ सब्सियों के पौधी लगाए हैं और वो मैंने किस तरह से लगाए हैं यदि आप इस तरह लगाना चाहें आपको अच्छा लगे तो आप लगा सकते हैं यह उन लोगों के लिए हैं खास थोर से जिनके घर में कम जगह है या कथी जगह नहीं है वो भी इस तरह से अपना शौप पूरा कर सकते हैं सब्सियां पार्डन मेरा काफी दिनों से लगाव खासकते हैं चक्नी पीश रहें आप लगे इसका किस ला सकते हैं अगर ऱीन सबसी बना रहें तो सबसी में भी आप इसको डाल सकते और यह हमेशा आपको अव्यापर आपको अवैलिबल देगा नीचे लगत्त होती चली जाएगी और वह वो भी बड़ा होता रहेंग कार मीचे बनती रहेगे और आपको उपर यहारी पत्ते मिलते रहेंगे तो ये भी इसका बड़ा अच्छा आप इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों और अब मैं आपको बताऊंगी कि मैंने धनिया लगाया है तो मैंने ये धनिया कैसे लगाया है दोस्तों ये धनिया जो है इस गमले तो मैं आपको बता आना चाहूंगे कि मैंने इसमें धनिया किस तरह से लगाया है? दोस्तों जब आप बजार से धनिया खरिद के लाते हैं तो आज कल आपको बड़ी जड़ों समेछ धनिया मिलता है जो धनिया की पूली मिलती है उसके अंदर खुब जड़े होती है नीचे तो मैंने क्या किया है मैंने उन उस धनिये को इस्तेमाल किया आगे से काटके और पीछे जो जड़े होती है वो पूरी जड़े उसके उपर का इतना हिस्सा जिसमें एक नीचे से पत्ता निकल रहा होता है उसको मैंने लेके यू का यू इस गंबले में गाड दिया तो यह सब पत्ते अभी नए आए हैं लेकिन वह जड़े इसके अंदर लगा दी थी उसी से यह ग्रो हो गया है वापस और इस तरह से मुझे बहुत ही जल्दी यह इतना बड़ा बड़ा धनिया प्राप्त हो गया है तो यह इसको लगने में बहुत टाइम लगा क्योंकि मैंने पहले लगाए बीज लगाये फिर वो प्यार भड़े में पचीज दिन इसको हो गया है लेकिन इसको लगाया मुझे दानीया मिलने लगाये अब मुझे जब भी जब दूरूदित हो कि मैं इसको यह तोड़ओे या नीचे वाला फिर गरो गर दाख रहें तो इस तरह के जो भी ग लिए पजादार में पालक उख जाता है तो इस तरह से मैंने कि इस लम्बे गंले में इस तरह से पालक लगाया ए बजार से बीज लाके और देखे दोस्तों यह भी अभी काफी बढ़िया खिल रहा है हनागे यह बहुत छोटा है लेकिन यह बहुत अच्छे से इसमें चल रह उसके अंदर आपने यह बीचों को फैला दीजिए और उसके एक हलकी सी लेयर मिट्टी के लगा के आप पानी दीजिए और बहुत जल्ब ही इसके अंदर से भी इसके पौधे निकल आएंगे तो मैंने इसको भी एक गमले में लगाया है देखिए यह गमले में भी अच्छे स चुकी हूं एक बार मैंने इस मेथी को यूज कर लिया है काटके और अब उसके नीचे से वापिस यह देखिए यह देखें आप यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह रीग्रो अब अब दूसरी फसल इसके अंदर आ रही है पहला वाला जो बहुत अच्छा बड़ा इस तरह से हम दो या तीन बार मेथी की फसल भी ले सकते हैं और यह गमले के अंदर पाफी सारी लग जाती है मैं एक बारी ने ताट के इस्तमाल कर चुकी हूँ इसी तरह से हम जब पालक को भी तोड़ेंगे थाम उपर उपर से पतियों को निकालेंगे कुरा नहीं उखाड़ेंगे तो आमें नेक्स ताइम फिर इसी में पालक अवेलिबर हो जाएगा तो यही चीज धनिये के साथ भी लागव होती है धनिये की भी आप पतियां पतियां उपर से तोड़िएगा और नीचे वाला रहने दीजेगा फिर इसमें से रीग्रो हो अब बस गमले के अंदर इसको चोटा सा छेट करके और आप इस तरह से इसको लगा देंगे दंडी को और पानी दे देंगे बस यह अपने आप सी पर पौधा बन जाएगा और यह तयार हो जाएगी गमला मेरा जो बहुत पुराना है नाया नहीं है मैंने बहुत पहले से इ कि मुझे ताजा पणी इए उस आप धिना में भी जाता है जो मिल जाता है जब बजना भी सब्सक्राइब feelings जिक दिए जरूरत अपने घर में लगाइए जुब और गरी-पत्थे का भी पेड़ आप जरूर अपने घर में लगाईए क्योंकि यह बहुत ही लाब दायक पेड़ हुआ को शुट करता है दूसरा अगर आप इसको अपने खाने में यूज करते है तो बहुत बढ़ी आपकी खाने में देता है जिसकी में मुझे जब भी इसकी जरूरत होती है मैं इसको जब भी जरूरत होती है जब भी इसकी बनाते है तो वह आकर मेरे से इसे मांकर ले जाते है और बहुत सारे अपने दोस्तों को मैं तोड़कर भी इसको अलग अलग अब लगा कर देतीं क्योंकि मेरे पास इसकी वजह से और भी नए-नए प्लांट निकल गय गए जो मैंने बहुत अच्छे वाली कॉलिटी के नीबू आये थे घर में, बहुत बड़े बड़े और बहुत रस वाले थे, तो मैंने उनके बीजों को यहां लगा दिया और यह देखे यह उग गए, और यह कितने बड़े हो गए हैं, चार साल हो गए होगे, इन कौदों को लगे वे, यह अगली वैस्त वीडियो में, जब तक के लिए, नमस्ते, गुट बाई, हुछ रहिए, स्वास्त रहिए